नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और मैं आज आपको बताने जा रहा हूं ugc NET परीक्षा के बारे में, ugc NET परीक्षा दिसंबर के बारे में। तो एक बहुत अच्छी खबर है कि अधिसूचना जारी हो गई है ugc NET परीक्षा के लिए जो दिसंबर में होने वाली है, और उम्मीद की जा रही है कि ये परीक्षा 9 से 23 दिसंबर तक होगी और ये सहायक प्रो-, प्रोफेसर और जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए होगी। तो मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। तो उससे पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इसी प्रकार नई-नई जानकारियां लेकर आते हैं जो आपसे जुड़ी होती है और आपके काम की होती है। तो हम बात कर रहे थे राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा। तो जो अधिसूचना जारी हुई है उसमें यह बताया गया है कि 9 से 23 दिसंबर तक ये परीक्षा होगी और इसके लिए फॉर्म भरना प्रारंभ हो गया। मैं इसके लिए आपको पूरी जानकारी दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे आपको टेस्ट में शामिल होना है और किस प्रकार के डॉक्यूमेंट्स आपको रखने हैं। तो ये जो परीक्षा है वे विस्तृत जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है वो जारी हुई है N T A dot A C dot in और N T A net dot N I C dot in, इन दो साइट्स पे आप जानकारियाँ देख सकते हैं और फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरने का समय है 1 सितंबर 2018 से 30 सितंबर 2018 तक और शुल्क का भुगतान 1 अक्टूबर 2018 तक किया जा सकता है। अर्थात आप 1 सितंबर 2018 से फॉर्म भी भर सकते हैं और शुल्क भी भर सकते हैं और ये प्रक्रिया चलेगी 30 सितंबर तक। तो इसके बारे में जो विस्तृत जानकारी है वो ये है कि इसमें जो परीक्षा होगी वो दो पेपर होंगे। उसमें पहला पेपर होगा जो 100 अंक का होगा, उसमें कुल 50 प्रश्न होंगे और यह 1 घंटे का पेपर होगा 9:30 बजे से 10:30 बजे तक। और दूसरा पाली जो होगा, अर्थात जो दूसरा पेपर देंगे वो देंगे 2 बजे से 3 बजे तक, अर्थात दो पाली में होगा। इसके अलावा जो पेपर 2 है वह होगा 100 अंकों का, जिसमें, अ, 200 अंकों का, जिसमें कुल 100 प्रश्न पूछे जाएंगे। इस प्रकार कुल 150 प्रश्नों में आपको 300 अंक मिलेंगे दोनों पेपर मिला के। और जो दूसरा पेपर है वो 2 घंटे का होगा, 11 बजे से 1 बजे तक, और दूसरे शेड्यूल पे, दूसरे शिफ्ट पे 3:30 से 5:30 तक। और ये जो नया बात इसमें है वो है यह पूरी प्रक्रिया इस बार सीबीटी से होगी, computer based test, अर्थात कंप्यूटर में आपको परीक्षा देनी है, पेपर आएंगे कंप्यूटर पे और ऑनलाइन आपको परीक्षा देनी है ugc NET की इस बार। तो ये एक नया बदलाव हुआ है। पहले पेपर जो होते थे वे सॉल्व करने पड़ते थे परीक्षा हॉल में, लेकिन अब शेड्यूल रहेगा तो 9 से 23 दिसंबर तक शेड्यूल रहेगा और ये डेट कुछ चेंज भी हो सकते हैं। अभी ये बताया गया है कि 9 से 23 दिसंबर तक टेस्ट होगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एनटीए की साइट पर जाना है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। यहाँ पे ये स्क्रीन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरी जानकारी दी हुई है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एक एजेंसी है, पूर्णतः स्वायत्त स्वायत्तशासी, आत्मनिर्भर और स्वनियमित अग्रणी परीक्षा संगठन के रूप में मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसको अधिकृत किया गया है, जो कि विभिन्न प्रकार के नीट और इंजीनियरिंग परीक्षाओं इत्यादि के परीक्षाओं को आयोजित करता है। और अभी यह ugc net संचालित करने का कार्य भारत सरकार द्वारा एनटीए को सौंपा गया है। तो इसका जो साइट है यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे public notice for UGC NET, ये इसमें दिया गया है, इसमें नोटिस है पूरी जानकारी। इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जानकारी आ जाएगी और इसमें पूरा विस्तृत विवरण दिया हुआ है किस प्रकार से है। इसके अलावा आप दूसरी साइड देख सकते हैं, वो N T A net dot N I C dot in, इस पर जाकर आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर लिंक दिया गया है फिल एप्लीकेशन फॉर्म। यहाँ आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए आपके पास पेज आ जाएगा, जिसमें न्यू कैंडिडेट रजिस्टर का ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है और यदि आप फिल कर चुके हैं तो आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर को स्कैन जो आपके पास होगा उसको आपको अपलोड करना है। इसके अलावा जो फीस पे करना है उसके लिए लिंक बना है, चाहे तो आप एक ही बार लॉगिन करके सारे काम कर सकते हैं। इसके अलावा जो रजिस्टर्ड हो जाएंगे कैंडिडेट, वे अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए application number, password, security pin के साथ क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उनको एडमिट कार्ड बाद में मिलेगा जब परीक्षा की घोषणा हो जाएगी। तो इसमें जैसे ही आप क्लिक करते हैं फिल एप्लीकेशन फॉर्म, इसमें क्लिक करेंगे, अप्लाई, यहाँ पे अप्लाई फॉर ugc net दिसंबर 2018 में आप क्लिक करेंगे तो यह पेज आ जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि पूरा इंस्ट्रक्शन दिया है। जो फीस है वो जनरल कैंडिडेट के लिए आठ सौ रुपये है, ओबीसी के लिए चार सौ रुपये और एसटी, एससी और पीडब्ल्यूडी तथा ट्रांसजेंडर कैंडिडेट के लिए दो सौ रुपये है। इसके साथ साथ इसमें जीएसटी लगेगा। तो आपको एप्लीकेशन जो फॉर्म फिलअप करना है उसके लिए आपको आपका फ़ोटो लगेगा। फ़ोटो की साइज होगी दस के बी से दो सौ के बी तक और जो सिग्नेचर होगा वो चार के बी से तीस के बी तक का साइज होगा। जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट ही इसमें लागू होगा। इसके अलावा जो फीस है वह भरा जा सकता है नेट बैंकिंग के द्वारा, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और ई चालान, इन सभी के द्वारा आप फीस को जमा कर सकते हैं, जो निर्धारित फीस है ये आप इसमें जमा कर सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म भरना कैसे है और उसके अलावा उसमें क्या-क्या आपको लगेगा। तो इसमें आप प्रोसीड टू अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो ये पेज आ जाएगा। इसमें रेजिडेंस पूछा जा रहा है, आपका स्टेटस, स्टेट ऑफ रेजिडेंस क्या है, आपका राज्य, आइडेंटिफिकेशन मार्क जो टाइप है वो क्या है, आधार, पासपोर्ट, स्टूडेंट आईडी, ये सभी हैं। इसके बाद आपको इसका नंबर डालना है, जो भी आपका डॉक्यूमेंट नंबर होगा। इसके बाद नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, जेंडर डालना है और सिक्योरिटी पिन जो यहाँ पर दिया हुआ है वो डालना है, इसको सबमिट करना है। इसके बाद की प्रक्रिया मैं आपको बताता हूँ कि क्या होगी। तो ये जो पूरी विस्तृत जानकारी है ये भी मैं आपको दूंगा। जो नेट है ugc NET के लिए आपको इस साइट पर जाना होगा और इस साइट पर फॉर्म फिलअप होना प्रारंभ होगा एक नौ दो हज़ार अट्ठारह से तीस नौ दो हज़ार अट्ठारह तक। और फाइनल जो डेट है, फीस जो पेमेंट करना है वो फीस पेमेंट करना है ग्यारह बज के पचास मिनट रात के एक अक्टूबर तक। अब इसमें जो फीस वगैरह की जानकारी मैंने आपको बता दी है पहले ही। रिजल्ट जो एक टेंटेटिव शेड्यूल है उसका जो शेड्यूल है पहले अभी बताया गया है कि ये एग्ज़ाम जो होगा वो एग्जैक्ट डेट और टाइम बताया जाएगा 21 अक्टूबर 2018 को एनटीए की साइट पे। अभी टेंटेटिव है, ये प्रारंभ होगा 9 से 23 दिसंबर तक उम्मीद की जा रही है एग्ज़ाम के होने की। और जो टाइम का मैंने आपको बताया पहले कि ये टाइम होगा साढ़े नौ से एक बजे तक और सेकंड शिफ्ट होगा दो बजे से साढ़े पाँच बजे तक। ये चलेगा, लोगों को स्लॉट दिए जाएंगे, उसके आधार पे अपना अपना परीक्षा देना है और रिजल्ट जो होगा वो 10 जनवरी 2019 को आएगा। इसके अलावा जो और इस पे जानकारियां हैं एग्जाम सेंटर्स वगैरह की, वो ये आप देख रहे होंगे, ये पूरा शेड्यूल इसमें दिखाया गया है। एलिजिबिलिटी जो है वो पात्रता जो है, जो इसको परीक्षा को दे सकते हैं उनको एटलीस्ट 55% अंकों के साथ उत्तीर्ण होना होगा अपना मास्टर ग्रेजुएशन। और जो रिजर्व कैंडिडेट हैं ओबीसी, एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स, उनको एटलीस्ट 50% मार्क पाना होगा मास्टर डिग्री में इस परीक्षा में आवेदन करने के लिए। इसके अलावा जो एज लिमिट है वो 30 साल है और रिजर्व कैटेगरी में ये एज छूट दी जाएगी जो दी जाती है भारत सरकार के नियमों के तहत।
अब आपको अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको कुछ जानकारियाँ अपने पास रखनी होगी। वो है आपका सर्टिफिकेट, बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, date of birth, Aadhaar card, identification का जो आपका bank account number, passport number, ration card और जो अन्य आईडी है वो रखने होंगे। क्वालिफिकेशन आपके लिए आपको लास्ट सेमेस्टर का मार्क रखना होगा, मेलिंग एड्रेस चाहिए और चार सिटी चाहिए जिसमें आपको चॉइस करना है। साथ ही आपको अपना सब्जेक्ट का कोड जानना होगा, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का कोड जानना होगा, ये आपको देखना पड़ेगा नेक्सर से। और इसके अलावा कैटेगरी सर्टिफिकेट, पीडब्ल्यू सर्टिफिकेट, ये सभी होने चाहिए आपके पास। और जो आपका साइन है और फोटो है उसका स्कैन कॉपी होना चाहिए। तो ये सभी चीज़ों को रखने के बाद आप अप्लाई करेंगे एनटीए नेट पे, और जो मैंने बताया था जहाँ पर आपको क्लिक करना है वहाँ पे करेंगे। उसके बाद फिर जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो अभी मैं आपको पूरा इसका डिटेल दिखाऊंगा कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको सारे आपके फ़ोटो और सिग्नेचर को स्कैन करके सिस्टम में रखना है। और ये जो सिटीज़ है जहाँ पर सेंटर्स हैं वे आप देख सकते हैं, यहाँ एनेक्सर में सिटीज़ का विवरण दिया गया है। तो आपको कोड पहचानना होगा कि कौन-कौन से स्थान पे आप जाएंगे। विभिन्न जगहों के कोड हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके अलावा जो कोड हैं वे राज्य के कोड हैं, कौन से राज्य को आप बिलोंग करते हैं वो आपको चुनना होगा। उसके अलावा सब्जेक्ट जो हैं वे नेट के लिए कौन-कौन से सब्जेक्ट लागू हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये कुल सब्जेक्ट जो है इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, इस प्रकार से ये आप पूरी लिस्टिंग देख सकते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट शामिल हैं। ये कुल मिलाकर 101 सब्जेक्ट हैं जो कि अप्लाई किए जा सकते हैं नेट परीक्षा के लिए। और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एंट्री करना है आपका पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे क्या सब्जेक्ट था। ये सारे सब्जेक्ट हैं जो आप पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे आपने पढ़ा होगा। और ये कुछ और कोड्स हैं। अब आपको क्या करना है, आपको आपका डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड आपके पास होना चाहिए या आपका इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड वगैरह होना चाहिए जिससे आप फॉर्म फिलअप करेंगे। आप चालान से भी फिलअप कर सकते हैं। इसमें जीएसटी भी लगेगा, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन। यूपीआई से भी आप पे कर सकते हैं। अब आपको क्या-क्या जानकारी रखना है, आपको प्रोसीड करना है।
जो पूरी डिटेल है इसमें ऑनलाइन फिलअप करने के लिए, वो अभी मैं आपको फॉर्म के बारे में पहले बताता हूँ कि फॉर्म आपको कैसे भरना है। पहले मैंने आपको जो स्क्रीन दिखाया था वो स्क्रीन यहाँ आप देख सकते हैं। ये फिल एप्लीकेशन फॉर्म वाली स्क्रीन है। यहाँ पर आपको अप्लाई फॉर यूजीसी नेट दिसंबर 2018 पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आएगा, इसमें प्रोसीड करेंगे। I have download information bulletin पे सेलेक्ट करने के बाद फिर आगे बढ़ जाएंगे तो ये स्क्रीन आएगा। इस पे आपको नाम भरना है अपना और इसके साथ साथ स्टेट डालना है, आइडेंटिफिकेशन टाइप डालना है, आईडी नंबर डालना है जो उस डॉक्यूमेंट पे लिखा होगा। उसके बाद आपको फिल करना है आपका सब्जेक्ट, कौन से अप्लाई कर रहे हैं, जेआरएफ के लिए या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए या दोनों के लिए, इसमें सेलेक्ट करना है। आपको चॉइस ऑफ सिटी डालना पड़ेगा इसमें। इसके बाद जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो ये और जानकारियाँ है, आपका पता पूछा जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन डिटेल पूछा जाएगा, नंबर पूछे जाएंगे कि कितने नंबर आपको मिले हैं। उसके अलावा आपको सिक्योरिटी आपका क्वेश्चन बनाना है, वो बनाएंगे। इसमें फिर आगे बढ़ेंगे तो आपका रिव्यू पेज दिखाई देगा यहाँ पर, और इसको जब आगे करेंगे सबमिट, यदि कुछ गलती है तो बैक करके वापस चले जाएंगे, फिर सुधार लेंगे उसे, और फिर सबमिट पर जब क्लिक करेंगे तो वो एक पेज आ जाएगा कंफर्मेशन का, जिसमें चाहे तो आप सबमिट करें। उसके बाद फिर अपलोड स्कैन्ड इमेज करेंगे इसमें। इसके बाद आपके पास एसएमएस आएगा कि आपका एप्लीकेशन बन गया है, तो फिर आप अपने पासवर्ड और एप्लीकेशन कोड से दोबारा जाकर अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, या चाहें तो यहीं से आगे बढ़ जाएंगे और अपना फ़ोटो और इमेज, आपका जो सिग्नेचर है वो अपलोड करेंगे। इसके बाद आपको पे एग्जामिनेशन फीस पे आपका इंफॉर्मेशन आएगा इस पेज पर। यहाँ पर आप फीस सबमिट कर सकते हैं कि किस मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं, तो मोड से सेलेक्ट कर लेंगे और पेमेंट करने के बाद आपको कंफर्मेशन पेज मिल जाएगा जो इस प्रकार का होगा, आपका एप्लीकेशन नंबर होगा और इसमें आपकी सारी जानकारी होगी जो आपने अभी फिल की है। इसके बाद आपके पास एसएमएस आएगा कि आपका फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से टेस्ट देना है। जो सीबीटी टेस्ट होता है उसमें आपको यूज़र नेम पासवर्ड मिलेगा। जहां आप जाएंगे सेंटर, जो टेस्टिंग सेंटर है वहां पर जब जाएंगे तो आपको आपका यूज़र नेम पासवर्ड मिलेगा। आप प्रोसीड करेंगे उसको भरने के बाद, फिर आपको ये पूरा डिटेल आएगा कि किस प्रकार से आपको फॉर्म्स में जो क्वेश्चन है उनके आंसर किस प्रकार से देने, उसका डिटेल इंस्ट्रक्शन है यहाँ पर। फिर ये पूरा शेड्यूल है कि कब कब एग्ज़ाम देना है, कब अटेम्प्ट करना है। जब आप अटेम्प्ट करने के लिए प्रोसीड करेंगे तो आपको क्वेश्चन दिखाई देगा और उसके ऑप्शंस दिखाई देंगे। तो आपको जो भी ऑप्शन आपके संलग्न है वो आप सिलेक्ट करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। और इस प्रकार आप बढ़ते जाएंगे तो आपके सारे क्वेश्चंस यहाँ पे दिखाई देंगे कि आपने कितने को फिलअप कर लिया है। नॉट विजिटेड इस प्रकार से दिखाई देगा, जो रेड कलर का है नॉट आंसर्ड, ग्रीन है आंसर्ड, जो आपका ये ऑरेंज कलर है, सॉरी वॉलेट कलर है, वो दिखाई देगा मार्क फॉर रिव्यू। इस प्रकार से आप इन ऑप्शंस का प्रयोग करते करते आगे बढ़ते जाएंगे और ये जो ऑप्शन आप सिलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर रिफ्लेक्ट होगा और ये पूरी प्रक्रिया का टाइमिंग यहाँ नोट होगा, जितना टाइम आपको मिला है, कितना टाइम बचा हुआ है वो दिखाई देगा यहाँ पर। तो आप अपने आप को उस आधार पर टेस्ट देंगे और ये प्रक्रिया लगातार चलते रहेगी। ये ऑप्शंस जो हैं वो आपको दिखाएंगे, not visited, not answered, answered, mark for review, answered and mark for review, ये दिखाई देंगे। ऐसे आपको परीक्षा को अपने परीक्षा हॉल में सॉल्व करना है। ये जो पैलेट है वो दिखाई देगा वहां पर, जैसे ये ग्रीन है तो इसका अर्थ है कि आपने क्वेश्चन का आंसर दे दिया है। ये save and next, save mark for review, clear response, अगर आपको अपना रिस्पॉन्स हटाना है क्योंकि निगेटिव मार्किंग है तो आपको क्लियर रिस्पॉन्स भी करना पड़ेगा, mark for review and next. ये दिखेंगे आपको, निगेटिव मार्किंग होगा इसमें। ये सारे ऑप्शंस आप देख रहे होंगे। ये स्क्रीन आपको दिखाई देगा टेस्ट सेंटर पे जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो, और इसके आधार पे आपको सॉल्व करना है। इसके अलावा एनटीए की ओर से एक सुविधा दी जाती है कि आप जो टेस्ट है उसकी तैयारी के लिए प्रैक्टिकल सेशन ले सकते हैं, वो व्यवस्था भी उपलब्ध है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की ओर से ये सुविधा दी जाती है। प्रैक्टिकल सेंटर, प्रैक्टिस सेंटर जो है वो भी स्थापित हैं और आने वाले समय में इन टेस्ट प्रैक्टिस सेंटर्स को विकसित किया जाएगा कोचिंग सेंटर के रूप में, जहां पे जो छात्र हैं वो निःशुल्क पढ़ाई कर सकते हैं नीट की या आप इंजीनियरिंग या मेडिकल परीक्षाओं की। तो यहाँ पर आपको यदि आपको रजिस्ट्रेशन करना है टेस्टिंग के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए, तो वो भी आप कर सकते हैं। तो आपको जाना पड़ेगा N T A dot A C dot in की साइट पे। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये लिंक बना हुआ है, इस पे आपको जाना है। यहाँ पे जैसे आप जाएंगे यहाँ आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर जो ऑप्शन है वो दिया हुआ है साइन विथ। जैसे ये आपको अभी स्क्रीन में दिखाता हूँ, जो ये सेंटर का है, यहाँ पर स्टूडेंट रजिस्टर कर सकते हैं फॉर प्रैक्टिस सेंटर। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको जो स्क्रीन दिखाई देगा इस प्रकार से दिखाई देगा, साइन विथ गूगल और लॉग इन विथ फेसबुक। यहाँ पे आपको अपना अकाउंट से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद कंटिन्यू करना है अपने नाम के साथ, जिसमें भी आपका नाम है। फिर आपको कुछ जानकारियाँ भरनी पड़ेंगी, जो बहुत थोड़ी जानकारी है, माता का नाम, पिता का नाम, ये सब छोटी छोटी जानकारियाँ, फुल नेम क्या है आपका, फ़ोन नंबर क्या है, ये कुछ जानकारियाँ हैं, सिटी, पिन कोड, ये सब आपको लेना पड़ेगा। और फिर आगे बढ़ने पर ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सिलेक्ट करने को आएगा लोकेशन, जो अवेलेबल सेंटर है आपका लोकेशन को वो सेट करेंगे ऑटोमेटिकली, और उसके बाद ये आपको बताएंगे कि कौन-कौन से सेंटर आपके आसपास हैं। आपको 5 सेंटर सेलेक्ट करने हैं जिसमें आप जाके एग्ज़ाम दे सकते हैं, और जिस शेड्यूल को आपको लेना है, कब आपको एग्ज़ाम देना है, आप चयन करेंगे और आपके आधार पर ये कंफर्म हो जाएगा। लेकिन ये कंफर्मेबिलिटी कंडीशन बेस्ड होगी, यदि ज़्यादा स्टूडेंट होंगे आसपास तो आपका शेड्यूल बदला जाएगा। पहले तो मैसेज आएगा आपको कि आपने शेड्यूल कर लिया, इस प्रकार का मैसेज आपको आएगा एसएमएस कि आपका शेड्यूल हो गया है। जब आपका कंफर्म होगा तब कंफर्मेशन देगा, यहाँ पे स्क्रीन पे डेट बताया जाएगा कि किस दिन पे आप जाकर टेस्ट प्रैक्टिस कर सकते हैं, और टेस्ट प्रैक्टिस करने के बाद आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं और आपको एक अनुभव हो जाएगा कि किस प्रकार से आपको तैयारी करनी है, किस प्रकार से आपको आपका टाइमिंग सेट करके रखना है। तो इसका एक मोबाइल ऐप भी है, एनटीए स्टूडेंट ऐप, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से। वो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा जो अभी मैंने आपको दिखाया था स्क्रीन पे। ये आपको एनटीए स्टूडेंट यहाँ पे इंस्टॉल करना है। इसको, इसको करने के बाद उसी प्रकार से पेज आएगा, कैसे लॉगिन करना है आपको, गूगल से करना है या फेसबुक से करना है, जिस भी आधार पे आप चयन करेंगे ये आगे बढ़ते जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि आपकी information पूछी जाएगी, स्टेट पूछा जाएगा, ये सभी होने के बाद ये आगे बढ़ जाएगा। लोकेशन आपका मोबाइल से वो खुद सेलेक्ट करेंगे, आपके आसपास के कौन से सेंटर्स हैं, या आप चाहें तो उसके अलावा भी सेंटर्स चुन सकते हैं, क्योंकि हो सकता है आप कहीं और से गए हों, किसी और राज्य से दूसरे राज्य में गए हों और वहाँ आप फिलअप कर रहे हैं और चाहते हैं कि दूसरे राज्य में आप परीक्षा दें, टेस्ट का टेस्ट प्रैक्टिस जो है वो, तो यहाँ आप चुन सकते हैं आपका सेंटर, शेड्यूल चुन सकते हैं। और ये उसी प्रकार होगा जैसे पहले आपने ऑनलाइन साइट पे अभी देखा था कि किस प्रकार से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो एनटीए की ओर से ये दोनों व्यवस्था की गई है कि आपको फॉर्म फिलअप करना है ugc net का, उसके साथ साथ आप टेस्ट प्रैक्टिस सेंटर पे भी जाके अपना फॉर्म भर सकते हैं और तैयारी कर सकते हैं। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं इस बहुत ही प्रतिष्ठित परीक्षा के लिए, और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे छात्र अधिक से अधिक इसमें शामिल होंगे और अपना भविष्य उज्जवल बनाएंगे। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मैं P C VERMA आपको धन्यवाद करता हूं। साथ ही आपसे अनुरोध करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए, जिसके लिए लिंक आपको इस वीडियो के नीचे दिया गया होगा, सब्सक्राइब बटन बना है जिससे आप जुड़ें हमसे और अधिक से अधिक अपना मार्गदर्शन सहयोग प्रदान करें। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक अवश्य करिए, क्योंकि हम आपसे जुड़ी हुई वीडियो लाते हैं जो आपसे संबंधित होती है और आपके काम की होती है। तो आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद, नमस्कार।